अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में हम ये देखेंगे कि डेसिमल्स क्या होते हैं और डेसिमल को किस तरह से कन्वर्ट किया जाता है Rational numbers में। इससे प्रीवियस वीडियो में जब हमने number system किया था तो मैंने आपको Rational numbers के बारे में डिटेल से बताया था कि Rational numbers क्या होते हैं और इर्रेशनल numbers क्या होते हैं। अगर आपको उस वीडियो का लिंक चाहिए तो मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मौजूद है जिसमें हमने number system के बारे में डिटेल से पढ़ा था, तो वहां जाके मेरी प्रीवियस वीडियो देख के आप रैशनल नंबर को डिटेल से समझ सकते हैं, राइट। लेकिन थोड़ी सी मैं आपको हिंट दे दूं कि Rational numbers क्या होते हैं कि जिसको हम p अपॉन क्यू की फॉर्म में लिख सकते हैं, p अपॉन क्यू की फॉर्म में लिख सकते हैं, यानी कि वन अपॉन टू की फॉर्म में लिख सकते हैं। और वो नंबर्स हमारे पास होते हैं जो कि टर्मिनेटिंग होते हैं और जो कि रिकरिंग नंबर्स होते हैं। टर्मिनेटिंग मैं क्यों कह रही हूँ, क्योंकि वन अपॉन टू इक्वल होता है जीरो पॉइंट फाइव के, ये चलता नहीं चला जाता बल्कि स्टॉप हो जाता है। तो ये मैंने डिटेल से आपको रैशनल नंबर के बारे में हिंट दी थी, तो आप प्रीवियस वीडियो मेरी जरूर देखिएगा जिसमें Rational numbers के बारे में आपको डिटेल समझ में आ जाएगी। तो आज की वीडियो में हम डेसिमल्स को देखते हैं कि डेसिमल बेसिकली है क्या हमारे पास। तो स्टूडेंट कोई भी नंबर इस तरह से लिखा हुआ है जिसमें पॉइंट आ जाता है, सपोज that ये लिखा हुआ है फोर्टीन पॉइंट वन एट। तो यहाँ पे तीन चीजें मैटर करती हैं। सबसे पहला पॉइंट के जो, अ, आपके पास डेसिमल से पहले ये जो नंबर मौजूद है, द नंबर बिफोर डॉट, इस डॉट से पहले जो नंबर मौजूद है ये आपके पास कहलाएगा होल नंबर, यानी कि फोर्टीन यहाँ पे क्या होगा, फोर्टीन यहाँ पे हमारे पास होल नंबर होगा। फिर ये जो डॉट है इसको तो आप जानते ही हैं, ये डॉट हमारे पास डेसिमल कहलाएगा, राइट। और ये जो वन एट है, वन एट ये आपका डेसिमल पार्ट कहलाएगा, डेसिमल पार्ट। तो ये चीजें आपको याद रखनी है, राइट। यानी कि डॉट से पहले जो नंबर था वो हमारे पास होल पार्ट था, होल नंबर पार्ट, या होल नंबर भी लिख दें इसे, होल नंबर। अब ये डॉट हमारे पास डेसिमल है और डॉट के बाद जो हमारे पास जो भी नंबर है ये हमारे पास डेसिमल पार्ट कहलाएगा, राइट। अब स्टूडेंट होता क्या है कि हमने ये देखना है कि जो फोर्टीन पॉइंट वन एट है ये हम इसको अगर मुझे फ्रैक्शन में लेके आना है या इसको हमने रैशनल नंबर में लिखना है तो हम किस तरह से लिख सकते हैं। तो स्टूडेंट सबसे पहले आपको क्या काम करना है, हम यहाँ पे स्टेप वाइज काम करते हैं। सपोज करें कि मेरे पास कोई भी, अ, एक पॉइंट में नंबर गिवन है, सपोज मेरे पास है जीरो पॉइंट टू फाइव। मैं आपसे कहती हूँ कि आप इसको रैशनल नंबर में लिख के दिखाइए। रैशनल मतलब का मतलब है इस तरह फ्रैक्शन में लिख के दिखाइए। अब फ्रैक्शन में हम इसको किस तरह से लिखेंगे, इसका पहला तरीका ये है कि जो भी नंबर है ना, अब ये जीरो टू फाइव, अगर मैं पॉइंट को यहाँ पे थोड़ी देर के लिए भूल जाऊं तो मेरे पास कौन कौन से नंबर्स बचते हैं, जीरो, टू और फाइव। अब जीरो की तो कोई वैल्यू नहीं है पॉइंट से पहले, मतलब मैंने सिर्फ ट्वेंटी फाइव लिख दिया।
राइट। अब आपको अगले स्टेप में क्या करना है, ये पॉइंट की जगह पे, क्योंकि पॉइंट तो हमने हटा दिया न्यूमरेटर से, तो पॉइंट की जगह पे हमने वन यहाँ पे लिखना है और पॉइंट के बाद जितने भी डिजिट्स हों उतने हमने जीरो लगा देने हैं, राइट। अब पॉइंट के बाद कितने डिजिट्स थे, दो, दो डिजिट्स थे, तो हमने दो जीरो लगा दिए। अब इसी तरह से साथ साथ एक और एग्जाम्पल भी करते हैं। दूसरे एग्जाम्पल ये है कि मेरे पास सपोज दैट एक नंबर था टू पॉइंट वन जीरो। अब मैं आपसे कहती हूँ भाई इसको मुझे आपने रैशनल नंबर में लिख के दिखाना है, तो न्यूमरेटर में जितने भी नंबर्स हैं उसको आप एज इट इज लिख दें, पॉइंट बस यहाँ से हटाया है। पॉइंट की जगह पे आप डिनोमिनेटर में वन लिखिए और जितने डिजिट्स हैं, दो डिजिट्स हैं तो आप यहाँ पे दो डिजिट्स डाल दीजिए। तो टू पॉइंट वन जीरो किसके इक्वल हो गया, टू वन जीरो डिवाइडेड बाय हंड्रेड के। अब आप इसको फर्दर सिंप्लीफाई कर, कर लीजिए कि भाई ये टू, टू वन जीरो है, ये जीरो से जीरो कैंसिल आउट हुआ तो मेरे पास ये रह गया ट्वेंटी वन अपॉन टेन। तो ट्वेंटी वन अपॉन टेन एक छोटा रैशनल नंबर हमारे पास आ गया। तो टू पॉइंट वन जीरो किसके इक्वल हो गया, ट्वेंटी वन अपॉन टेन के इक्वल हो गया। अब इसी तरह से यहाँ पे भी ये भी फर्दर कट सकता है, ट्वेंटी फाइव वन ज़ा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव फोर ज़ा हंड्रेड होता है, तो इसका मतलब है जीरो पॉइंट टू फाइव इक्वल आ गया वन अपॉन फोर के, राइट। तो यहाँ पे कौन कौन से स्टेप्स आपने करने हैं, सबसे पहले जो डेसिमल आपको गिवन होगा, डेसिमल नंबर आपको गिवन होगा, आपने उसको डेसिमल के बगैर न्यूमरेटर में लिखना है और उस डेसिमल की जगह पे आपने वन लगा देना है डिनोमिनेटर में, और उसके बाद जितने डिजिट्स हैं आपने उतने जीरो यहाँ पे लिखने हैं। फिर इसको सिंप्लीफाई करके you will get the result, right. अब स्टूडेंट मैं, आ, आ, हम इसके ऑपोजिट काम भी कर सकते हैं, यानी कि आपको एक रैशनल नंबर दिया होगा और आपसे कहा जाएगा कि उसे डेसिमल में कन्वर्ट करें। अब सपोज दैट मेरे पास एक रैशनल नंबर है जो कि है, अ, थर्टी सिक्स अपॉन फाइव। मैं कहती हूँ भाई इसका मुझे पॉइंट में आंसर चाहिए, तो आप क्या करेंगे, थर्टी सिक्स जो भी न्यूमरेटर में लिखा हुआ होता है वो डिवाइड के अंदर जाता है और जो डिनोमिनेटर में लिखा हुआ होता है वो डिवाइड के बाहर आता है। अब फाइव का टेबल आप इतना रीड कीजिए कि थर्टी सिक्स आ जाए, थर्टी सिक्स तो नहीं आ सकता, थर्टी सिक्स से करीब करीब आ जाए, तो हम लिखेंगे कि फाइव सेवन जा थर्टी फाइव होता है, राइट। अब thirty six minus thirty five minus करते हैं तो यहाँ पे वन आ जाता है। अब वन फाइव से छोटा है तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे एक पॉइंट, जब पॉइंट ऊपर आएगा तो हम यहाँ पे जीरो इजीली ले सकते हैं, तो फाइव टू जा टेन, तो अब ये रिमाइंडर कुछ भी नहीं है, रिमाइंडर खत्म हो गया क्योंकि टेन माइनस टेन जीरो हो गया। तो thirty six upon five equal हो गया सेवन पॉइंट टू के।
अब अगर आपको चेक करना है कि 7.2 मैं आपको देती हूँ और आप चेक करें भाई इसका मेरे पास रैशनल नंबर क्या आता, तो आप किस तरह से चेक करते हैं कि 7.2 है, आप इसको लिखते बगैर डेसिमल के 72 हो जाता और डिनोमिनेटर में इस पॉइंट की जगह पे 1 आ जाता, पॉइंट के बाद एक डिजिट है तो एक जीरो आ जाता, तो 72 अपॉन 10 लिखा जाता। अब इसको फर्दर डिवाइड करते तो 2 के टेबल से कट सकता था, टू फाइव ज़ा टेन, टू थ्री ज़ा सिक्स, वन इधर आ जाएगा, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, यानी कि वापस से मेरे पास थर्टी सिक्स अपॉन फाइव आ जाता है। तो थर्टी सिक्स अपॉन फाइव को जब मैं डेसिमल में लेके आई तो 7.2 आता है, 7.2 को जब मैं वापस से रैशनल फ्रैक्शन में लेके आई तो थर्टी सिक्स अपॉन फाइव ही आ रहा है। तो आप क्रॉस चेक भी कर सकते हैं इस तरह से, राइट। अब एक और मैं आपको हिंट देती हूँ, एक क्वेश्चन हम फर्दर सॉल्व करते हैं ताकि आपको क्लियर हो जाए कि हम अब इसी तरह से एक हम और यहाँ पे सॉल्व कर लेते हैं। अब सपोज दैट मेरे पास एक, अ, डेसिमल गिवन है, डेसिमल नंबर गिवन है 4.08। मैं आपसे कहती हूँ इसको कन्वर्ट करें रैशनल नंबर में, तो आप क्या करेंगे, पॉइंट हटाएंगे तो ऊपर आ जाएगा 408 और डिनोमिनेटर में इस पॉइंट की जगह पे यहाँ आ जाएगा 1। अब ये दो डिजिट्स हैं तो यहाँ पे दो जीरो आ जाएंगे, तो ये बन गया 408 अपॉन हंड्रेड, राइट। तो अब इसको आप, अ, आराम से, अ, टेबल से ये कट सकता है। कौन से टेबल से हम इसको काट सकते हैं? इसको 5 के टेबल नहीं, 5 से तो न्यूमरेटर नहीं कटेगा ना, 2 के टेबल से इजीली कट सकता है। टू फाइव ज़ा टेन, जीरो एज इट इज, यहाँ पे टू टू ज़ा फोर, जीरो एज इट इज, टू फोर ज़ा एट, तो रिजल्ट आया 204 अपॉन फिफ्टी। अब ये फर्दर भी कट सकता है 2 के टेबल से ही, तो टू टू ज़ा फोर, यहाँ पे एक रिमाइंडर आएगा, तो टू फाइव ज़ा टेन, टू वन ज़ा टू, जीरो और टू टू ज़ा फोर, तो रिजल्ट आएगा 102 अपॉन ट्वेंटी फाइव। तो ये रैशनल नंबर हमने ले लिया, यानी कि डेसिमल में ये नंबर था और रैशनल में आके हमारे पास 102 अपॉन ट्वेंटी फाइव हो गया, राइट। अब स्टूडेंट इसके कुछ और क्वेश्चंस भी हैं जो कि हमने करने हैं, यानी कि मैं कुछ यहाँ पे फ्रैक्शंस लिखती हूँ जिसको हम डेसिमल में कन्वर्ट करेंगे। Convert following fractions, fractions given होंगी आपको इनटू डेसिमल फॉर्म और आपने इसको कन्वर्ट करना है डेसिमल में, इनटू डेसिमल फॉर्म, राइट। तो सबसे पहले हमारे पास होगा नंबर 1 18 अपॉन फोर, नंबर 2 thirty seven upon five. इसका फर्स्ट एटीन अपॉन फोर, ये मैं आपको सॉल्व करके बताती हूँ, फिर सेकंड आप लोग खुद कीजिएगा। तो एटीन अपॉन फोर मेरे पास फ्रैक्शन में है, तो जो न्यूमरेटर में होता है हमें पता है वो जाता है अंदर, और जो डिनोमिनेटर में होता है वो रहता है बाहर। अब एटीन को हमने फोर से डिवाइड करना है, तो ये आएगा हमारे पास फोर फोर जा सिक्सटीन। अब एटीन माइनस सिक्सटीन करेंगे तो रिमाइंडर आ जाएगा हमारे पास टू। अब अगेन हमें यहाँ पे डेसिमल के साथ जीरो लेना है यहाँ पे, तो फोर फाइव जा ट्वेंटी। तो इसका मतलब ये है कि एटीन अपॉन फोर इक्वल आ जाएगा फोर पॉइंट फाइव के, राइट। तो ये प्रोसीजर है जो कि आपको फॉलो करना है to convert fraction into decimal form. अब सेकंड ये है कि हमारे पास कुछ, अ, डेसिमल में गिवन होंगे, convert following decimal numbers into fraction, यानी कि जो डेसिमल्स हमें गिवन होंगे इसको आप फ्रैक्शन में या रैशनल नंबर भी हम कहते हैं, रैशनल नंबर में कन्वर्ट करें इनटू रैशनल नंबर्स। अब ये मेरे पास क्या होगा, यहाँ पे फर्स्ट हम ले लेते हैं जीरो पॉइंट वन फाइव, सेकेंड हम ले लेते हैं जीरो पॉइंट जीरो एट, थर्ड हम ले लेते हैं थ्री पॉइंट वन फाइव, और चलें ये तीन ही लेते हैं और इसमें से एक मैं आपको सॉल्व करके दिखा देती हूँ। इसमें हमारे पास तीन, अ, है जिसको हमने कन्वर्ट करना है रैशनल नंबर्स में, राइट, और हमें डेसिमल में गिवन है। तो स्टूडेंट जब भी आपको डेसिमल में गिवन होगा और आपको कन्वर्ट करना होगा तो सबसे पहले क्या करेंगे, ये जीरो पॉइंट वन फाइव है, इसको बगैर पॉइंट के लिख दिया, पॉइंट हटेगा तो वन लग जाएगा, पॉइंट के बाद जितने डिजिट हैं, दो डिजिट हैं तो यहाँ पे आप दो डिजिट लगा दें, दो जीरो लगा दें, तो ये हो गया फिफ्टीन अपॉन हंड्रेड। तो फाइव के टेबल से फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फाइव टू जा टेन एंड जीरो, तो three upon twenty is the rational number जो कि हमने इसको कन्वर्ट कर दिया है। तो इस तरह से हमारे पास फर्दर क्वेश्चंस हैं जिसको आप इजीली कर सकते हैं। तो जीरो पॉइंट जीरो एट को करेंगे, इसको मैं करके दिखाती हूँ। जीरो पॉइंट जीरो एट है तो न्यूमरेटर में जीरो जीरो एट यानी कि सिर्फ एट ही रहेगा, जीरो जीरो लिखने की जरूरत नहीं है। तो ये हो जाएगा एट अपॉन, अब पॉइंट हटा के वन लिया और यहाँ पे पॉइंट के बाद दो डिजिट्स हैं तो हमने यहाँ पे दो जीरो ले लिए, एट अपॉन हंड्रेड। अब टू फोर जा एट, टू फाइव जा टेन एंड जीरो, यानी कि फोर अपॉन फिफ्टी आया, लेकिन ये अगेन टू के टेबल से डिवाइड हो सकता है, टू टू जा फोर, टू टू जा फोर एंड टू फाइव जा टेन। तो रिजल्ट हमारे पास आया टू अपॉन ट्वेंटी फाइव, राइट। तो स्टूडेंट दो क्वेश्चंस मैंने कर दिए, थ्री पॉइंट वन फाइव की फ्रैक्शन मुझे आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। थैंक यू सो मच कि आपने मेरी वीडियो एंड तक देखी।